Hello my dear student, आज हम class 6 lesson 6 In The Heart Of A Seed, एक बीज के हृदय में का question answer जानेंगे जो बचा था Activity/project। आप देख रहे हैं DD KI PATHSHALA, मैं हूं आपका गुरुजी दानेश्वर गुरुजी। तो चलो करते हैं क्वेश्चन का answer बनाना शुरू जी। तो चलो आ जाओ भाई, class 6 lesson 6 In The Heart Of A Seed, एक बीज, एक बीज के हृदय में जो क्वेश्चन बच गया था Activity/project. तो इस क्वेश्चन का answer हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो देखिए activity में क्या दिया गया है, लिसन टू द पैसेज, गद्यांश को सुने, एंड क्लैप, ताली बजाएं, एवरी टाइम, प्रत्येक समय, द बॉल, गेंद, हिट्स, जब गेंद जो है हिट करेगा, समथिंग, कुछ चीज से, अर्थात जब भी गेंद किसी चीज से टकराए, हिट करे, है ना, तब क्या करना है, तो ताली बजाएं, है ना। तो हमें क्या देखना पड़ेगा, अपेंडिक्स को सी करना है, देखना है कौन सा, 1 एंड लेसन 6 को। तो मैंने यहाँ पर नीचे ला दिया है, देखिए lesson 6 In The Heart Of A Seed, एक बीज के हृदय में। तो पढ़ना प्रारंभ करते हैं। तो यहाँ पर दिया है देखो, to be read aloud by the teacher, अर्थात शिक्षक द्वारा उच्च स्वर में पढ़ने के लिए। तो टीचर पढ़ेगा। अब जैसे ही बॉल जो है हिट करेगा किसी वस्तु से, तो सभी विद्यार्थी को क्या करना है, ताली बजाना है। ठीक है, मैं संकेत दूंगा, लेकिन आपके क्लास में जो टीचर या अपेंडिक्स को समझाएंगे तो आपको समझना है, सुनना है और समझना है। और जब भी बॉल जो है कोई भी चीज़ से टकराए तो आपको ताली बजाना है। ठीक है, तो ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है बेल आइकन दबाइए और ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि पूरी तरह से आपका, अ, आपको जो है नोटिफिकेशन अर्थात सूचना प्राप्त हो। तो बढ़ते हैं आगे वीडियो में, क्या लिखा गया है देखते हैं। Sarita and Manglu were playing in a farm. Farm means क्या होता है, खेत। प्लेइंग खेल रहे, वर थे कौन, Manglu and Sarita. Sarita and Manglu were playing in a farm, अर्थात क्या हो जाएगा, सरिता और मंगलू एक खेत में खेल रहे थे। क्या कर रहे थे, खेल रहे थे। अब देखो, Sarita threw a ball to Manglu. अब थ्रू किया किसने, सरिता ने।
सरिता ने मंगलू को एक गेंद फेंकी, इसका मतलब है बॉल गेंद को किसकी ओर फेंका, मंगलू की ओर फेंका या फेंकी, ठीक है, लड़की है तो फेंकी। तो देखिए उसके बाद क्या है, Manglu could not catch it, catch means होता है पकड़ना, could not नहीं सका, पकड़ नहीं सका, अर्थात मंगलू इसे पकड़ नहीं सका, ये होगा। अब देखो हिट करते जाएगा, द बॉल हिट, हिट हुआ। अब किसको, जैसे वस्तु को हिट होगा आपको ताली बजाना है। A mango tree behind Manglu, behind means क्या होगा, पीछे, मैंगो ट्री आम के पेड़ के पीछे कौन है, मंगलू। तो गेंद मंगलू के पीछे एक आम के पेड़ से टकराई। अब जैसे ही आप सुनेंगे टकराई तो आपको ताली बजाना है। एक, एक बार हो गया, ताली बजा लीजिए, मान लीजिए। उसके बाद then the ball hit the well, well means होता है कुआं, हिट टकराई बॉल जो है। फिर क्या हुआ, गेंद कुएं पर टकराई, अब कुएं को लगी, कुएं पर लगी। अब जैसे ही आप सुन लिए आपको बजाना है ताली, ठीक है। अब देखिए देन द रूफ, छत, रूफ मीन्स छत, ऑफ द हाउस, तो घर की छत है ना। तो क्या हुआ, फिर घर की छत पर टकराई क्या, गेंद। यहां पर हिट नहीं लिखा है लेकिन टकराई है, ठीक है। तो यहां पर भी ताली बजाना है आपको। अब देखो देन द नोस, नाक, of the buffalo, buffalo means भैंस, ठीक है। फिर भैंस के नाक से टकराई। एंड और फाइनली अंत में it went back to Sarita, है ना। उसके बाद क्या हुआ, आखिर में सरिता के पास गई। अब गई तो उसके हाथ से टकराई ही होगी गेंद, तो यहाँ पर भी आपको ताली बजाना है। तो इस तरह से ये जो है आप जो है जो अपेंडिक्स है उसको ध्यान से सुनेंगे और जैसे हिट करना, करेगा गेंद तो आपको ताली बजाना है, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा, आ, आपका क्या हो गया, activity हो गया, ठीक है। गतिविधि जो है वो कर लिए। तो क्लास में इस तरह से करेंगे, या तो टीचर नहीं है तब भी आप लोग स्वयं स्व अध्ययन कर सकते हैं। एक जने पढ़ना, जैसे ही हिट करेगा बाकी विद्यार्थी ग्रुप में क्या करेंगे, ताली बजाएंगे। इस तरह से स्वयं ही कर सकते हो, किसी कारणवश टीचर उस क्लास में नहीं आ पाए उस दशा में, ठीक है। प्रोजेक्ट दिया है, देखिए यहाँ का Question 2 है, ठीक है। सर्च द इंटरनेट, अर्थात इंटरनेट पर खोजे बोल रहा है। एंड फाइंड मोर पोएम्स, और अधिक पोएम को खोजना है। कौन सा poem, on the birth of a plant, अर्थात इंटरनेट पर खोजना है, पौधे के जन्म पर और कविताएं खोजें, ऐसा प्रश्न बोल रहा है। तो आपके यहाँ अगर मोबाइल होगा, लैपटॉप होगा, कोई भी डिवाइस होगा, उसके माध्यम से आप जो है खोज सकते हैं। क्या खोजना है, यहाँ पर लिखा है poem on the birth of a plant, यही लिखना, फिर सर्च हो जाएगा। तो करके दिखाते हैं, क्रोम ब्राउजर में जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल का गूगल में जहाँ पर सर्च करते हैं वहाँ पर आ गए हैं। मैं पहले से लिख लिया हूँ, देखो पहले आ गया, लिख के रख लिया था। लिखा है poem on the birth of plant, इसको टच करते हैं, फिर ये खुल जाएगा और सामने में ही आपको दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर, ठीक है। फिर यहाँ पर दिखाई दे रहा है अ लिटिल सीड, इसको टच करते हैं तो यहाँ पर जो है एक पोएम आ जाएगा, किससे संबंधित, जो नन्हे पौधे हैं उसके जन्म से संबंधित यहाँ पर लिखा गया है। वह आप लिख सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं। तो इस तरह से आपको इंटरनेट पर क्या करना है, सर्च करना है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। आशा करता हूँ ये वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल होगा। ऐसे ही और अन्य वीडियो की जानकारी के लिए हमारे चैनल DD KI PATHSHALA को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।